हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे कक्षा छः के सामाजिक विज्ञान के अध्याय चार को। इस अध्याय का नाम है बच्चों, क्या बताती है हमें किताबें और कब्रें। तो इस अध्याय का प्रश्न क्रमांक एक है, वैदिक काल में सोम शब्द का एक अर्थ यह भी था। तो इसका अर्थ था बच्चों, पौधों के नाम, एक पौधे का नाम था सोम। ठीक है, प्रश्न क्रमांक दो है, इनाव गांव जो महापाषाण काल की कब्रों के लिए जाना जाता है, वर्तमान समय में किस प्रदेश में स्थित है? तो ये महाराष्ट्र में स्थित है बच्चों। प्रश्न क्रमांक तीन है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है तथा इसकी रचना लगभग कितने वर्ष पूर्व हुई है? तो सबसे प्राचीन वेद है बच्चों ऋग्वेद, इसकी रचना लगभग 3500 साल पहले हुई थी। प्रश्न क्रमांक चार है, सूक्त सूक्त से क्या आशय है? तो इसका उत्तर होगा, ऋग्वेद में लिखी प्रार्थनाओं को सूक्त कहते हैं, जिसका अर्थ है अच्छी तरह से बोला गया। प्रश्न क्रमांक पाँच है, ऋग्वेद की पांडुलिपि लेखन हेतु किस वृक्ष की छाल का प्रयोग किया गया था? तो ये भूर्ज वृक्ष की छाल का प्रयोग किया गया था बच्चों। प्रश्न क्रमांक छह है, दास या दस्यु किसे कहा गया है? तो इसका उत्तर होगा, दस्यु वे लोग थे जो यज्ञ नहीं करते थे और शायद दूसरी भाषाएं बोलते थे। बाद के समय में दास शब्द का मतलब गुलाम हो गया। प्रश्न क्रमांक सात है, ऋग्वेद की प्रार्थनाओं में मुख्यतः किन किन नदियों का उल्लेख है? तो इसका उत्तर होगा, ऋग्वेद की प्रार्थनाओं में ब्यास और सतलुज नामक दो नदियों का उल्लेख है। प्रश्न क्रमांक आठ है, महापाषाणों के निर्माण के लिए लोगों को किस प्रकार के कार्य करना पड़ते थे? तो इसका उत्तर होगा, महापाषाणों के निर्माण के लिए लोगों को गड्ढे खोदना, शिलाखंडों को ढोकर लाना, बड़े पत्थरों को तराशना और मरे हुए को दफना आदि दफनाना आदि कार्य किए जाते थे। प्रश्न क्रमांक नौ है, महापाषाणों में एक से अधिक कंकाल मिले हैं, वह किस बात को स्पष्ट करते हैं? तो इसका उत्तर होगा, कभी-कभी महापाषाणों में एक से अधिक कंकाल मिले हैं, वे यह दर्शाते हैं कि शायद एक ही परिवार के लोगों को एक ही स्थान पर अलग-अलग समय पर दफनाया गया था। प्रश्न क्रमांक दस है, इनाम गांव में पुरातत्वविदों को किन-किन खदानों के बीज मिले हैं, उनके नाम लिखिए। तो ये हैं बच्चों गेहूं, जौ, चावल, दाल, बाजरा, मटर और तिल, इन खदानों के बीज मिले हैं। प्रश्न क्रमांक ग्यारह है, लोगों की सामाजिक स्थिति को असमानताओं को किस प्रकार जाना जाता था? तो इसका उत्तर है, लोगों की सामाजिक स्थिति की असमानताओं का पता कंकाल के साथ पाई गई चीज़ों से लगता है। कुछ कंकालों के साथ सोने चांदी की चीज़ें मिल, मिली तो कुछ कंकालों के साथ मिट्टी के बर्तन मिले, तो पता चलता है कि लोगों में आर्थिक असमानताएं थीं जी। प्रश्न क्रमांक बारह है, युद्ध में जीते गए धन का बंटवारा किस प्रकार किया जाता था? इसका उत्तर होगा, युद्ध में जीते गए धन का कुछ भाग सरदार रख लेते थे तथा कुछ हिस्सा पुरोहितों को दी, दे दिया जाता था। शेष धन आम लोगों में बांट दिया जाता था। कुछ धन यज्ञ करने के लिए भी प्रयुक्त होता था। तो बच्चों, इसी प्रश्न के उत्तर के साथ हमारी ये वीडियो कंप्लीट होती है। आई थिंक ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपसे मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।